विद्ध्यर्थी मित्रों एकम पाच चिडिया घर की शेर विशेश माईती माटे तम्हें क्यूर कोडने पन स्केन करी सको छो विद्ध्यर्थी मित्रों पेला चित्र जोईलियो सीईने सेर गेवाई माचली ने मचली काका कववाने काका तुवा बंदर बतख आखास ध्यान रागजो बतख त्यार बच्ची मोर गेंडा कच्चुवा शुत्तुर मुर्ग आपन ध्यान मा रागजो सामरूग ने सुतुर मुर्ग केवाई चिराफ मगर हाथी भालू तोता उट तो आब दा जे सब्दों छे तमारे ध्यान मा राखवाना छे अगड़ आपने पाठनू वांचल करिए तो कल गिता अपने दादा जी के साथ चिरिया घर गई थी उसने देखा कि सेर सेर के पिंजरे के पास बहुत भीड थी सेर गरजा तो सब डर कर पिछे हट गए सामने लोग बंदर को मुंग फली और केले खिला रहे थे दादा जी ने कहा देखो वह लिखा है चिरिया घर के जानवरों को खाना देना मना है गिता बोल दादा जी वह देखे काले मू का बंदर दादा जी हस पड़े और बोले बिटिया वह बंदर है लंगूर है लंगूर का मू काला होता है एक जगह गेंडा दिखाई दिया जिसकी नाक पर बड़ा सा सिंग था साथ वाले बाड़े में लंबी गर्दन वाला जिराफ तिरे तिरे टहल रहा था गिता दादा जी को खिचती हुए आगे ले गई वहाँ भालू दो पेरों पर खड़ा था एक तालाब में रंग बे रंगी मचलिया और बतक तेर रही थी गिता ने दादा जी को दूसरी और इसारा करके दिखाते हुए का दादा जी दादा जी वह देखे पत्थर चल रहा है दादा जी उसे समझाते हुए बोले बिटिया वह कच्छुआ है जब इसे डर लगता है तो वह अपनी गर्दन और आत पेर अपने खोल में चिपा लेता है खोल इसका रक्षक है गिता दोड़ कर आगे आई एक बड़े तालाब में मगर तेर रहे थे जैसे ही एक मगर ने मूँ खोला गिता ने डर कर दादा जी का हाथ पकल लिया और आगे एक बड़ा सा पिंजरा था उसमें बहुत सी चिडिया थी गिता ने खुशी से ताली बजाए और कहा वह देखिये अरियल तोता दादा जी ने कहा हाँ और उदर देखो वह सफेद वाला विदेशी काकाता हुआ है उसे कातुआ कहते हैं गिता चहा कर बोली दादा जी कुछ चिडिया तो हमारे घर के पास भी दिखाई देती है जैसे चिडिया पिछले साल पिकनिक पर हमने बाग में नाचता हुआ मोर भी देखा था दादा जी ने गिता को बताया कि सबसे बड़ा पक्षी सुतुर मुर्ग होता है वह देखो सुतुर मुर्ग पेड़ की छाया में खड़ा है चिडिया घर में हाथी और उटकी सवारी भी कर सकते है सामने आइसक्रीम का एक ठेला था दादा जी ने अपनी लाठी टिकाई और गिता के लिए आइसक्रीम खरी दी अब तक दोनों ठक चुके थे वे चिडिया घर के दर्वाजे से बहार आए बस पकड़ी और अपने घर आ गए तो विशेश अभ्यास के लिए आवाज उच्छे आवाज में पढ़िये पढ़ी और लिखिये इसा है आप पढ़ी और लिखिये उत्तर देने हैं कुछ जब कुछ गजब चोटे बच्चे और वेस्ट को कोई पल के चपक में क्या अंतर है हमारे सरीर के कौन सा कारिय करने में 12 घंटे लगते हैं सरीर के ऐसे कौन से दो अंग है जो पूरे जीवन काल तक बढ़ते रहते हैं तो इदर कुछ जब कुछ गजब भी दिया हुआ है उसकर पढ़कर इसको पढ़कर निचे दिये गए प्रश्णों के उतर देने अगर आप कभी गोरे करेंगे गोर करेंगे तो आपके पता चल खाना पचाने का हजम करने में करीब बारा घंटे का समय लगता है कि आपको पता है कि हमारे यानि मानुशरी में ना क्यों कान दो एसे अंगे जिनका आकर पूरे जीवन काल तक बढ़ता ही रहता है तो सुना आपने भी कोई बहुत दीरे चलता है तो लोग केते ये कच्छवे की चाल चल रहा है अब तुम बताओ कि के चला चाल चलने वाले को कहा क्या कहेंगे खरगोस की चाल चीडिया घर में जाकर क्या क्या नहीं करना चाहिए हमें चीडिया घर में किसी जानवर को खा सबसे बड़े पक्षी का नाम क्या था सुतर मुर्ग लिखे अब दिये गये उधर पेड़ पर बंदर लटक रहा है लटक रही है तो बंदर की जगा बंदरिया एस तलब में आत हो ज Definitely time च्रुब रही है ट्रस्य में प्सक्रा WWE सेरढी अधर li है द्रश्य दिया गया जीराफ है शेर है धिरन है आथी है बंदर है बतक है कच्छुआ है तो उसके बारे में पांच वाक्य तुम्हें लिखने है पूर्ति किये जोर से गर्जा सेर खालजी किया पूर्णी है तो इतर आएगा सेर चीड़ा गर में एक सिंग वाला गेंडा तालाप में बतक हरियल तोता ठीक है ऐसे पूर्ण कीजिए अभी चित्र पैचान कर आयत में से उसका इंदी नाम डूंड कर लिखना है तो सही नाम सेर तो इदर लिखिये मुख़ली तो मुख़ली निचे से लिखिये केला तो केला इदर लिखिये गेंडा तो इदर लिखिये एसे तुम्हें सभी लिखना ऐसा ही जगा पर लिखना है ठीक है तो ऐसे तुम लिख सकते हो इस प्रकार से सब्भी आप पुर्ण कीजिए और एसे सब्द को पढ़िए पूलिंग सरवनाम स्ट्रेलिंग एसे विशेशोन ये सब्द के लिए इदर कुछ बाते दी गई है आप वह जान सकते हैं अपने कुछ चर्चा करके जानिए और उसको क्रम इस प्रकार लिखने का क्रम दिया गया है कैसे लिखते हैं तो पहले अनुसरवाला कंगाल कपूर का है तो सब्द कोश के क्रम में सबसे अनुस्षावला आता है उसके बाद को का की की कु क्रू क कै कं की को कौसे क्यू आधा क्रवाला झाले क्रू और LINर सक्रम झाल झाल